नमस्कार दोस्तों मैं अम्हाराम इंणार और आपकर स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल eちゃr इनानिया बिलोग चैनल पर तो दोस्तों आज का वीडियों कोई बिलोग वीडियो नहीं है कि आज का वीडियो होने वाला बहुत ही खास जानगारी के लिए क्योंकि मैं आपको देने वाला हूँ बहुत ही खास जानगारी नोट और सिक्कों के उपर तो चलो करते हैं वीडियो को सुरू तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पांच एक रुपे के पांच बहुत ही कीमती शिखों के उपर तो किमत जानने से पहले हम जान लेते हैं मिंट के बारे में यह मिंट मार क्या होता है यह मैं आपको समझा देता हूं अज़ों हुआ की यह पांच रुपे का मैं बर्हानों का इसके निचे से नीचे यह है यह दायमंड की यह होता है मिंट मार का एक इसनी से मिंट से यह तो हो गई maritime के सिखे किमती है मिंट से से या तो यह तो हुगई कि यह होता है कि कलकत्ता का प्लेन है इसके कोई मिंट मार्क यहां पर कुछ गिल्दी करें नहीं दे रहा है इसका मतलब हुआ कि यह है कि कलकत्ता मिंट का हो गई कि यह हो गया ठह्यद्राबाद मिंट का इस टार मिंट मर्क होता है कि यह संहकर यह के निच address दिक दे रहा है इस्टार बनाएं चोटा सब्सक्राइब कर लेता है नोईड़ा मिंट की बात कि यह है कि पूरा द्यान से देखना यह है डोट राउंड गोड बिंदी की तरह एकदम यह यह होता है तो यह चार अलग अलग भारत के टक्साल है जहां पर शिक्कों की ड्राइब होती है तो यह तो वहीं मिंट की बात कर लेता है तो यह यह दूपर के तीन चार डेमो के तोर पर कि देमो के तोर पर मैं यह कोई कास की इमपीं यह डेमो के दोष्त आएं आपको समझा रहा हूं कि यह कोपर और निकल का सिक्का पराती मउन्य सोपीचे सी कहें यह लुक्त में कायि है जैमी इसकी में बात नहीं कर रहा हूं इसके जैसे स benefiting और वता å bare पार शिक्कों की बात करूंगा आज में एक रुपे की बारे में नीजीए होना चाहिए है यहां पर सन्ड के निचे नीजीए यही मिन्ट मारक होता है बुम्बे का डाइमेंड वह शिक्का बहुत ही कीमती है दारत का सभी समयंगा शिक्का वह है 1922 सन्ड के नीचे यहां डाइमेंड का चिन वह शिक्का सभ से केमती है किमत की बात करें तो वह शिक्का लगबग 15,000 से 35,000 तक किमत दिला सकता है अब गर लेते हैं दूसरे सिक्के की बात सेम यह सही वह है जैसे की यह है वह होगा 1991 उन्नीजीशो इक्राण में सन् 1921 में का यह एक सी या सी का डेमो पर रहसे है यह वी डेमो को तवर पर काम में ले रहा हूं ऐसा ही होगा नोई डा मिन्ट का डोट यह ऐसा 1101 के निचे यह डोट का मिंट मारक है कि ऐसा मिंट मारे आराम से यह देख लो देखने में आसान यह एसा डोट का एक दम राउंड गोर कि वह भी सिखा 20,000 से 40,000 रुपे की कीमत रखता है अब कर लेते हैं तीसरे सिखे की बात तीसरा सिखा यह तो वही कोपर निकल गई कोपर निकल दातु से बना है वह है यह चे ग्राम बजन का है तो सिखा 1902 और एक राणों का अब वह सिखाएगा बड़ा आठ ग्राम बजन का पूनीजो सितर सन आएगी उनीजो सितर निचे आएगा बंबे का डाइमेंड मिंट मारक वह भी सिखा तीसरे नंबर पर चल रहा है अबी लगवग पांच से साथ अजार रुपे कीमत रखता है तो ज्यान इसी बात का रखना है कि सन उनीजो सितर सितर के सन के नीचे बंबे का मिंट मारक डाइमेंड होना ज़रूरी है वीडियो लास्ट में मिंट मारक का फोटू दे दूंगा आपको समझने में आसना ने रहेगी उसके बाद में आता है उनीजो चोवन कि उनीजो चोवन का सिक्का एक रुपे का बजन में थोड़ा वो भी बढ़ा आएगा कि सेफ यह नहीं उसका सेफ अलग है वह भी मेरे पास नहीं है डेमों तोर पर वह वह भी सिक्का लगबग एक अजार रुपे की मत्रकता है अब कर लेदें नंबर पांच के सिक्के की ॣा के वह दूकत आएगा इस दनीजे इस तून बता इंडेव यह इस टेनिजे ट इमन डशे राम का सिक्का है कर फुश्चे बबगे हैं किस टो एससई का है उसको बोलता है क्रोस कोई पीचे ऐसा ऐसा क्रोस आएगा सिके के पीचे एसा क्रोस आएगा च्यार जिंदी आएगी ऐसे कि यह कि एसा आएगा एक रुपे का सिका सन दोजार चार इस टेनिस इस्टेल इसी दातु में बढ़ा है वो वह भी सिका लगबग पांसो सासो रुपे की किमत रखता है तो दोस्तों आज की वीडियो में हुई है पांच रिपब्लिक इंडिया के सबसे केमती सिक्कों पर बात यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन भी दबा देना ताकि नए वीडियो की कि अधा को सब्सक्राइं अधार नोटों पर भी जान गरेंगे यह नौट भी कई पचासों परकार गया अलग लग किमत रखता है कि 16 10 गुना पचास गुना तक किमत होती है नोट की चाहिए एक रुपए का वह सबहीं नॉट अलग-लग किमत रखता है यह भी किमत संगत है नोट यह भी यह इस्टार वाला नोट है शीरियल नमबर पर इस्टार है यह इस्टार वाला नोट बोलता है इसको यह बिना इस्टार का है सीरेल नमबर गवर्नर यह प्रिफिक्स नमबर होता है साट एल आगे इंसेट होता है उसके बाद में सीरेल नमबर होता है तो यह अलग अलग इंसेट से जैसे यह आर इंसेट का नोट हो गया यह है 21 टी प्रिफिक्स नमबर आर इंसेट तो उसके बाद में यह नमबर है, तो कोई वी आई पी नमबर होता है, कोई बर्त डिर नमबर होता है, तो आने वाले वीडियो में सब अलग अलग जान करी मिलती रहेगी, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन!